राजियो दिक्षित आइडेल टू आल इंडियन चनल को सब्सक्राइब करें तो उसका पत्ता काटेंगे पत्ता काटते ही रस निकलना शुरू हो जाता है और उसको छील देंगे तो और ज्यादा रस निकलता है ये रस इकठा करके आप इसको कई तरीके से उप्योग कर सकते हैं सबसे बड़ा उप्योग इसका है डाइबिटीज में जिनको भी शक्कर की बीमारी है शुगर की बीमारी है उनको ये खोरपड का रस इकठा करना और चारपाग चमच सुबह ठाली पेट पीना बहुत अधबुद काम करना है दूसरा ये खोरपड का रस ऐसे लोगों की सबसे अच्छी दवा है जिनको नपुन सकता है इंपोटेंसी की बीमारी जिनको बहुत है ऐसे सब लोगों को खोरपड का रस बहुत अधबुद काम करता है आप उनके लिए भी बोल सकते हैं कि 3-4 चमच रोज सुबह इसको पेना तीसरा ये खोरपड का रस उन सब के काम आता है जिनके शरीर में खोड़े बहुत होते हैं फुनसियां बहुत होते है अक्सर आपने देखा है कि गर्मियों के दिन में कई छोटे बच्चे तो ऐसे हैं जिनको हमेशा कभी यहां कभी यहां कभी यहां पाओं कहीं हर सब शरीर में खोड़े फुनसी होते रहे हैं इनके लिए भी ये कोर्परण के रस बहुत अभूत, बालों में अगो आपको डेंड्रण необходимо हैं, इसमे कोर्परण के रस लगाएं, भोथ अभूत अभूत काम करता है, बाल आपके बहुत ज़रते हैं, बहुत जादा तूपते हैं, समय से पहले आपको ऐसा लग रहा है कि आपने लगाना शुरू किया तो बाल टूटने आपके बन कर देगा आपको ऐसा लगता है कि बाल आपके बहुत हलके हो गए हैं तो भी आप कोर्पट का रस उत्योग करिए बाल एक दम अच्छे हो जाएं अगर समय से पहले दिना किसी कारण से जेनेटिक प्रॉब्लम भी नहीं है तो भी किसी को बाल अगर सफेद हो रहा है उनको बोलिया कि कोर्पट का रस लगाएं बाल एक दम काले करते था इसमी कोर्पट के रस से शरीर के अंग का कोई भी हिस्सा जो सड़ गया बहुत खराब एक बीमारी है जिसको अंग्रेजी में गैंग्रीन कहते है गैंग्रीन पर अलोपथी के किसी भी डॉक्टर के पास इसका कोई गाजी है गैंग्रीन का अगर कोई भी बीमारी आ गया तो अलोपथी का डॉक्टर एक ही बात आपको बुलेगा कि शरीर का ये अंग काटके निकाल दो ये सडा हुआ शरीर का अंग फिर से ठीक करने की ताकत दुनिया में जिस आउशत में हैं तो ये ही है कोरपट का रस कितना भी खराब अंग सर गया हो पाओं में, हाथ में, कहीं भी किसी भी इससे में, आप कोरपट का रस वहां लगाना शुरू कर दीजे आठ दस दिन में आप चमतकार देखेंगे अजबुत पढ़ना माता है इसी कोरपट के रस का और अच्छा एक उप्योग है जिनको भी रक्त का दूशन हो गया, रक्त का दूशन बहुत तरह का होता है जैसे आपके रक्त में एसिविटी बढ़दे रक्त में अमलता बढ़दे और रक्त की अमलता बढ़ने से क्या भीमारियां होती है चर्म रोग सबसे ज़ादा आते सुराइसिस नाम का एक चर्म रोग है इचियोसिस नाम का एक चर्मरोग है एकजीमा नाम का एक चर्मरोग है ये सारे के सारे चर्मरोग रक्त की अमलता बढ़ने से आते हैं तो ऐसे किसी भी व्यक्ति को आप कोर्पट का रस पिलाना शुरू कर दीजे चर्मरोग ठीट कर देता है और corporate का रस पीने में तो काम आता ही है चर्म रोग है तो उसको बाहर से लगा भी सकते हैं तेल की तरह उसकी मालिश भी कर सकते हैं और जल्बी ठीक कर देता है इसी corporate के रस से आपके शरीर का अंदर के कई रोग ठीक होते हैं जैसे आपको ulcer है अलसर आप समझते हैं पेट में घाव हो गया अलसर है या पैक्टिक अलसर है इसको ठीक करने की ताकत corporate के रस में है तो जो अलसर के patient है जिनको ulceritis है यो भी इस corporate का इस्तेमाल कर सकते हैं ये एक corporate मैंने इसका उप्योग करके देखा है कम से कम 53 बीमारियों में 53 disease में इसके बहुत अच्छे result इसलिए आप अपने स्वेंपा घर के नजदीक में एक गमले में जरूर इस corporate को लगाते रखिए ये बहुत कामाता है और एक आखरी मिमारी इसकी और बता देता हूँ बच्चों से लेकर बढ़ों तक कान में कभी भी दर्द हो जाए कितना भी तेज दर्द हो कान में आप corporate की रसकी एक ठेम डाल दीजे कान में पाँच मिनट में ही दर्द बंद देगा पाँच ही मिनट लगते हैं दर्द बंद हो जाए कई बार आपने देखा है बच्चों और बड़ों को एक बीमारी होती है कान में से लस निकलती इस बीमारी में भी corporate का एक ठेम कान में डाल दीजे तीन चार दिन सतट डालेंगे लस निकलना बंद हो इसी corporate का और कई जगे उपयोग होता है आपके मुह से बहुत बास आती है सुबह उठते ही आपको ऐसा लगता है कि मुह से बद्बू आ रहे है आप corporate के रस को मुह में मालिश करें मुह में मतलब मसूरों पे मालिश करें उसके बाद कुली कर लीजे तो मुह से बास आना बद करा दें अगर आपके मसूरों से खून आता है पायरिया नाम का रोग अक्सर हमारे दातों से खून आता है वसूरों से खून आता है तो corporate के रस को हलके हलके मालिश करिए तीन चार दिन के अंदर ही पायरिया को ठीक करने की शक्तेस में अधबुत है जे corporate और ये corporate सबहा किया दुरुबहा किये सबसे ज़्यादा भारत नहीं होता है अगर इस corporate का कोई business करे तो एक ही साल में कोटी पती हो सकता है इस corporate का रस अमेरिका में एक हजार रुपर लीटर बिखता है एक हजार रुपर लीटर गाय के तूप से भी महना गाय का तूप बिखता है 200-200 रुपर लीटर corporate का रस 1000 रुपर लीटर बिखता है और ये इतना मेहना क्यों बिखता है क्योंकि दुनिया के दूसरे देशों में ये ज़्यादा होता नहीं है लेकिन इसकी demand बहुत है जितनी भी cosmetics industries है cosmetics के सामान बनने वाली companies सबको ये चाहिए अमेरिका और यूरोप में सबसे ज़्यादा इसकी बांग है लेकिन वहाँ उपकन हो नहीं पाता ज़्यादा ज़्यादा ये भारत में होता तो अगर आप वास थोड़ा खेत है खेती है तो किनारे किनारे खोर पज लगा दीजे इसको पानी नहीं देना पड़ता इसको खत नहीं देना पड़ता कुछ नहीं देना पड़ता ये अपने सही बढ़ता रहता है काटते जाए रस निकालते जाए पाटली में भरके आप सीधे एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं बारत के बजार में भी बेच सकते हैं बहुत बड़ा बिजनिस है और ऐसा बिजनिस है जिसमें घाटा कुछ नहीं होने वाला मुनाफा ही मुनाफा ही इसके दो फाइदे होते हैं अगर शेट के चारो तरफ आप ये कोर्पड लगा दें तो उस पूरे शेट में कोई भी जन्तु नहीं आता तो जन्तु ना तक औशदी की जरूरत नहीं और खोर्पड बड़ा होने के बाद हजार रुपए लीटर का भाव दे देता है इसको आप रस के रूपना भी बेच सकते हैं डायरिक भी बेच सकते हैं जी रस कैसे निकलता है इसका रस निकालने के लिए एक बहुत छोटी सी मशीन आती है वो मशीन आप अपने घर लगा सकते हैं मशीन से रस निकल सकता है और मशीन नहीं लगाना हो तो हाच से भी रस निकलाता है निकालने का तरीका मैंने बता है इसका पत्ता कातना फिर उसको चाफु से छेलना फिर छोटे-छोटे पीस उसके करना और उसको इसमेश करके रस निकलाता किूए जी मिकसर में निकलाता है तो इसको आप जरूर अपने घर में रखे यह कम से कम गंबले में लगा के रखे यह बहुत तरह के उप्योग में आपको आने वाला अभी जी काटे रहते हैं इसके पत्ते में काटे रहते हैं छोटे-छोटे काटे रहते हैं इसके आगे एक औशबी की माहिती देता हूँ जी इसका रस का कोई एक्सपाइरी डेट नहीं एक बरस, दो बरस, दस बरस, दीस बरस, पचास बरस कभी भी खराब नहीं होता जैसे गंगाजल खराब नहीं होता वैसे कोर्पर्ट का रस कभी खराब नहीं होता काच की बाठली में भरके कभी भी रख सकते रस कितना लेना तीन से चार चमब उतना ही परियास देख